बिन्ना र्ता श्री गडेशा । टो bonकेश्वरां सर्वेश्वरां पर व्रम्ह ये स्वामीनात श्री गडेश। द्राता के शक्ती धर उधारण करने के पीछे भी अवश्य कोई विशेश कारण है अब शीखरी समच संसार के समक्स गौरी नंदन कार्दिके किस रूप की गाता प्रसुत होगी यह दरपन तो इनके हाथों में था और इसमें ही कुछ देखने के पश्चात दीव सेना की ऐसी इस्तिती हुई है परन्तु मैं इसमें अभी समय व्यार्त नहीं कर सकती सर्वर परथम मुझे इनकी देखभाल करनी है राता का ये शक्तिधर रूप और इस रूप में उनकी लीला के साक्षी होने का परम सौभाग ये प्राप्त होगा मुझे सुरा सही को हमारे आगमन की सूचना मिल गई तो वो हमें रोकने से पहले दोनों को अवश्य ताड़ना देगी किन्तु अभी तो हम भी कुछ नहीं कर सकते जब तक कल का यूद आरम ना हो और सभी का ध्यान ना बटक जाए तब तक तो हम भी नहीं लोट सकते क्या लगा था तुम्हें कि कोई महेंद्रपुरी में घुस कर तुम दोनों को यहां से ले जाने में सफल हो जाएगा ब्रह्म था तुम्हारा किन्तु तुम्हें होने वाला कष्ट ब्रह्म नहीं तुम दोनों को इतना कष्ट दूँगी कि तुम्हारे पिता भी यहां आकर कहेंगे तो भी तुम महेंद्रपुरी से बाहर तु क्या यहां की सीमा तक नहीं लांग पाओगी ऐसा दंड दूंगी कि मेरे आदेश के विरुद्ध जाने का विचार भी कम्पित कर देगा तुम दोनों को तुम दोनों बार-बार मुझे क्यूं विवश कर रही हो क्यूं करती हो ऐसा मेरे साथ अब मैं कैसे समझाओं तुम दोनों को नहीं नहीं अब घुटनों पर जाकर मुझे से शमा मांगने का क्या लाब है बार-बार तुम भूल करो और हर बार मैं तुम्हें शमा करती रहूं ऐसा कब तक होता रहेगा क्या तुम अपने पतियों से प्रेम नहीं करती क्या तुमने कल्पना भी की है कि शत्रू के सामने जाकर गिड़ गिड़ाना शर्नागत होना तुम्हारे पतियों के हिरदय पर कितना बड़ा आगहात करेगा बस का आगहकनी तो बनाया तुम्हें तुम्हें इतना ही तो करना था जिससे तुम्हारे पुत्र युद्ध में विजय हो सकें विजय होकर आय हूँ मैं पुत्र अतियानंदित हूँ मैं जो तुम लौट आये हाँ दादी मा विजय होकर अब तो बस बालक कार्ति के और उसका गजमुक भराता ही शेश है गर्व से केवल मेरा मस्तक ही उचा नहीं हुआ है पौत्र तुम्हारी आज के विजय ने सभी असरों का मस्तक उचा कर दिया है मैं अती प्रसन्न हूँ कि देखा देखा तुम दोनोंने काब भगाने का अप्शगुन मिटाने का परिणाम है ये तुम्हारा पुत्र सुरक्षित ही नहीं युद्ध में विजय होकर लोटा है और तुम मुझे क्रूर को कर रही थी और फिर द्रोह करने जा रही थी तुम इतना समझाने के बाद भी द्रोह ही है तुम दोनों के मन में नहीं नहीं क्रोध मत करो पुत्र अपने पुत्र और पुत्र वधूं के बीच में मन मुटाव कौन सी मा चाहेगी तुम्हारे पती और पुत्र की सुरक्षा और युद्ध में विजय में तुम्हारी भी भलाई है ना तु भला बताओ ये कठोड दंड था या आदेश था ऐसा दंड दूंगी कि मेरे आदेश के विरुत जाने का विचार भी कमपित कर देगा तुम दोनों को माता स्वामी एक अंतिम बार हमें शवा कर दीजिए हमें ग्यात हो गया है इसलिए अब युद्ध के अंत तक हम काग हाकने के लिए तयार हैं जिससे आप सब सुरक्षित रह सके और युद्ध में आपकी विजय हो विजय तो हमारी होगी ही क्योंकि कल उन दोनों का अंत करूंगा मैं जिन्हें भगवान होने का भ्रम है फिर सर्वत्र जैजैकार होगी भगवान सुरा पद्मन की और माता सुरसाई की नहीं भ्राता कल युद्ध में आप नहीं आपका अनुच अर्थात अगनी मुखम जाएगा जो शत्रू पर उनके ही भीतर की अगनी अर्थात उसकी स्वागनी से वार करता है बाहर की अगनी से बचना संभव है परन्तु अपने भीतर की अगनी अर्थात स्वागनी से बचना असंभव है युद्ध में हर एक युद्धा को अफसर मिलना चाहिए क्यों दादी मा उचित कहाना मैंने ब्राता भानू कोपन ने अपने सामर्थ को प्रमानित कर दिया देपताओं की संपूर्ण सेना ही नश्ट कर दी अब वो केवल दो ही शेश हैं नहीं नहीं अगनी लुखम उसका अर्थिके का अगनी पर नियंत्रण है तुम्हें स्मरण नहीं क्या? माता सुरसाई ने मायावी अगनी के साथ असुरेंडर को युद्ध में भेजा था और उसका कितना भैंकर परिनाम हुआ था मुझे स्मरण है और इसलिए मैं केवल अगनी नहीं अपितु अपने साथ एक अती विशिष्ट शक्ती को लेकर जा रहा हूँ जिसका उन देखताओं के पास कोई विकल्ग नहीं मुझे मा काली का वर्दान प्राप्त है उन्होंने वचन दिया है मुझे कि वो किसी भी युद्ध में मेरी सहायता करेंगी कल्ब हनुक उपन महा माया अस्तर के साथ आया और अकेले ही हमारी सेना को शती पहुंचाई किन्तु आज वो चाहे किसी भी माया के साथ क्यों ना आ जाए उसके साथ उसका भी अंतनिश्चत है ब्राता ये असुर अत्यंत कप्ती है इसलिए कल जिस अस्तर का प्रयोग किया था आज उस अस्तर के साथ कदापी युद्ध नहीं करेंगे और मुझे तो आभास हो रहा है जैसे किसी माया के साथ नहीं अपितु आज ये किसी महाशक्ती के साथ युद्ध भूमी में उत्रेंगे भानु कोपन तो वही है महिंद्र पूरी में फिर आज उनकी ओर से युद्ध कौन करेगा अगनी मुख भानु कोपन का अनुजी हो सकता है क्योंकि उनकी ओर से आप एक मात्र यही युद्ध शेश माता महाकाली उनकी आकरिती इस असुर के साथ तो क्या इसे माता का आशुर्वात प्राप्त है किन्दो क्यों? अगनी का स्वामी असुर समराज भगवान सुरा पद्मन का सुपुत्र अगनी मुखम हूँ मैं आज तुम्हारा सामना उस अगनी मुखम से होगा वो तुम्हें वही पहुँचाएगा जहां कल तुम्हारी सेना को भईया बानुकोपन ने पहुचाया था तुम्हारे काल के पाल इसकी सेना जो जल में डूप चुकी थी वो जीवित कैसे है? कर लंग कर दो कर दो झाल तरप्रोफ जो अरोफ प्रोफ लुपर मुझा है झाल जाल जाल मुझा है झाल प्रॉप इन्पर रॉप जिन्हें मैंने स्वैम अपने महा माया अस्तर से समुद्र में जल मगन कर दिया था वो युद्ध भूमी में वोपस कैसे आ गए कैसे पुनर जीवित हो गई है कैसे किया इस बाल अपने ये संभाव जब स्वयम शक्तिधर प्रभू कारती के यहां है तो ना उनकी सेना को और ना ही उनके भगतों को कोई कि भूता धन्ग पानिशक्ति धरा सुक्रमन्यम्ता तिक्देवा संभ भूता अनिश्वरा जै भूतांतर आग्मा जै की जै जै शडानन जै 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 पर मातमा जै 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 भूतांतर आग्मा कि अधी श्यानिक तेवर देवट शक्ति श्वरा आधी थी अनाधी थी सर्वशक्त समुधवा रातकी कोछ आपका गड्या का बाराइ चाही एलो जैना जैना जै युकता शक्ति रूप गार्ट सेवार सेनानी योगेश्वर देव देव शाक्ति धरा महा माय आस्तर से आहत होने पर गए हम सभी सुरक्षित जीवित यह कैसे संभवाय प्रभाव से ब्राता कार्टिके के अमोग महा आस्तर ने आपको सुरक्षित किया था आप सभी बस मुर्चित हुए थे और अब माता पारवती के शक्तिदंड की सहायता से उन्होंने आप सभी को मुर्चा से भी मुक्त कर दिया है यह महमा है प्रभु कार्टिके के शक्तिधर रूप की, जिनकी पूजा करने से शत्रू ही नहीं अपितु किसी भी बाधा का सामना करने की भी शक्ति प्राप्त होती है तो बोलिए श्री शक्तिधर प्रभू की जैए श्री शक्तिधर प्रभू की जैए श्री शक्तिधर प्रभू की जैए नहीं, नहीं, ये उचित नहीं जैजेकार इनकी नहीं, हमारी होनी चाहिए पुत्रियों, इतना अपमान, इतना कश्ट, कब तक सहोगी तुम दोनों? चलो हमारे साथ चलो, नहीं नहीं माता, अब हम कई नहीं जाएंगे, यह काग इन्हें उड़ा देंगे हम, आप निच्चित रहिए हम पुना वो तुटी नहीं करेंगे, माता माता, हमें ग्यात है, आप माता सुरा सही है, हमारी परिक्षाले नहीं आई है और हम विश्वास दिलाती है, अब हमसे कोई भूल नहीं होगी नहीं, मैं माता सुरा सही नहीं अजामुखी हूँ, अच्छा मुझे नहीं तो अपने पिताजी को पहचानी है माता, हम आपकी माया को भली भाती पहचान गई है इसलिए अब हम किसी ब्रह्मे नहीं आएंगी जब तक इस युद्ध का अंत नहीं हो जाता हम यहां से किसी के भी कहने पर कहीं नहीं जाएंगी आप तोनों समझ क्यों नहीं रहें माता सुरा सही यहां नहीं वहाँ है विताश्री क्या हुआ पुत्री तुम्हारे पाउं आगे बढ़का रुक क्यों गए क्या तुम्हें अपने पिता पर विश्वास नहीं माया है यह आपका ही कोई नवीन चल है यह हम मान गए है ना तो आप हमें यहां से कही जाने देंगी और नहीं हम करें जाएंगे अपनी सेना की रक्षा कर इतना प्रसंद होने की कोई आवश्चक्ता नहीं है क्योंकि शन भर में यह सभी नाश्ट होने वाले हैं क्योंकि यह हाल ए ओ घॉ तो शस थ हाँ वह ए । हुण प रहाँ हाँ आएाओ ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे इसने भीतर से ही सभी देव सैनिकों में अगनी जला दी हो इनके भीतर के अगनी तत्यों को नियंत्रण में कर उनकी ताप को बढ़ा रहा है ये दुष्ट अगनी मुखम तुम्हें जल तत्यों प्रतान करता हूँ जो किसी भी परकार की अगनी का बैरी होगा यदि अगनी तत्यों सबके भीतर है तो जल तत्यों भी तो है वाम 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 जल तत्व के इस मंत्र ने अगनी तत्व को शांत कर दिया हमारी सेना अभी भी सुरक्षित है मेरी अगनी मेरे लावा को कोई शांत नहीं कर तकता मेरी शक्ती को रोग कर अपने आपको विजय मत मान लेना क्योंकि वो शक्ती जो मैं अपने साथ लाया हूँ वो ना रुख सकती है और ना ही पराजित हो सकती है ये किस शक्ती का संकेत कर रहा है मुझे इसके निकट माता महाकाली का अभास हुआ था वो आम चामुंदाए नमा हे माता महाकाली मैं आपका आवाहन करता हूँ आपने वर्दान दिया है कि यहां आकर इस युद्ध में मेरी सहायता करेंगे करेंगे आपने दिया है कि यहां आकर आकर अर्दान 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 माता काली? टरांले वो डिव आणले जैसली प्लिव आणली अपस्ट दोपड़ी, औरोली थान धानिम् इन्हेशी कर्माईदन क्शूरी जैذी स्वीजनन ओानी आपस्ट औरे लिए, गवाली ववाली खहीन मस्ट पानाशी खगा खड़ाशी खुर्दाच शर्टाच बाच्टाच बाच्टर भाच्टारश जास बस्तो ते इड़ाई भो हुआज़ा कर। अब आएगा आनन्द मुझको माता महाकाली का तो विरोध भी असंभव है अब संगार होगा इन दे उताओगा ली दो एर मेपया इन दे उशान वे उताओगा 어떡"! भाओःrawा इनलेंपना खिकत अलँ बीदागा जएगाधफगा इनलेंपना यारा आरा. याओथ! माता तो असुर सैनिकों और तेव सैनिकों में वेद ना कर सभी का संघार कर रही हैं उनसे दूर रहकर ही सुरक्षित रहा जा सकता है पीछे मत हटो, आगे बढ़ो संघार उने दो सेना का इसके लिए मैं किसी का भी बलिदान दे सकती हूँ तुम्हारा भी आगे बढ़ो, पीछे मत हटो अपने निर्दोष सैनिकों को इस प्रकार आहत होते देख मुझे आपार पीड़ा हो रही है कि तु आपार आपार आपारा आपाए अत्याए देख रही है इसके फिसाना भी वे ए खारा आपार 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 आपकारं आपड़ा कट क्यों चला गया है कहीं वो भी उनके क्रोथ का भागी ना बन जाए कि प्रणाम माता शांत हो जाए माता इतना तो देखी किसका संहार हो रहा है आपके द्वारा ये अनुचित है माता इसे रोग दीजिए कि व्रहाए माता माही रहाए मोचा से तो नवों दी बचासाए रहा है कि मचछर्ण चुह जो अगचर्ण वहाँ पन्हों पुफाँ माता चरक रुक क्यों गए? नहीं, नहीं, माता इस प्रकार रुक नहीं सकती, उन्हें हमें इस युद्ध में विजय दिलानी होगी, भले ही इसके लिए देश सेना के साथ संपूर्ण असुर सेना का भी नाश क्यों ना हो जाए? यिरो दो विचित करा है मुची पुत्र कणिश, कहीं मैं तो इसके रुदन का कारण नहीं बन रही हूँ मा का आशिरवाद वो रक्षा कवच है जो किसी भी विशम परिस्थिती में संतान की रक्षा के लिए परियाप्त होता है हुआ है